हेलो my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग डिस्कशन करेंगे वाइल लूप के बारे में। इससे पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि लूप क्या होता है और उसके बाद अगले वीडियो में बताया था कि For Loop को कैसे यूज़ करते हैं, For Loop कैसा होता है। आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि वाइल लूप कैसे काम करता है, इसका सिंटेक्स क्या होता है और इसमें हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे जिससे हमें समझ में आएगा कि वाइल लूप कैसे काम करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा कि लूप को चलने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट और अपडेशन। यानी कि जब भी हम कोई लूप चलाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि हमारा स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, पता होना चाहिए हमारा एंडिंग पॉइंट क्या है और पता होना चाहिए कि हमें आगे बढ़ना है या पीछे जाना है। मतलब कहने का ये है कि अगर आपको वन से टेन की तरफ जाना है तो आपको इंक्रीज़ करना पड़ेगा, अगर आपको टेन से वन की तरफ आना है तो आपको डिक्रीज़ करना पड़ेगा। तो वाइल लूप का सिंटैक्स देखते हैं क्या होता है। तो वाइल लूप के सिंटैक्स में सबसे पहले इनिशियलाइजेशन आता है, यानी कि सिंटैक्स कहता है कि पहले इनिशियलाइज कर दो। तो सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, उसके बाद वाइल लिखा जाता है और वाइल के ब्रैकेट में एक कंडीशन लिखी जाती है जिसको हम लोग एंडिंग पॉइंट भी कहते हैं कि लूप कहाँ तक चलना है। उसके बाद यहाँ पर कॉलन साइन आते हैं, फिर एंटर प्रेस करेंगे तो ये इंडेंटेशन में अपने आप को इस जगह पे कर्सर को पॉइंट आउट करेगा और हमें जो भी स्टेटमेंट्स लूप के अंदर रखने हैं जिन्हें हम रिपीट कराना चाहते हैं उनको हम यहाँ पर लिख देते हैं और हम ऐसे जितने भी स्टेटमेंट देना चाहते हैं जिनको रिपीट कराना चाहते हैं उनको लिखेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर अपडेशन करते हैं। अपडेशन का मतलब होता है या तो इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़, यानी कि वैल्यू को बढ़ जाना या फिर वैल्यू का घट जाना, दोनों ही अपडेशन में आते हैं। तो ये कुछ सिंटेक्स है वाइल लूप का। जब भी हम लोग वाइल लूप को यूज़ करते हैं तो हमें सिंटेक्स को फॉलो करना होता है, क्योंकि लूप को चलने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, स्टार्टिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट और अपडेशन। तो ये हो गया हमारा इनिशियलाइजेशन। वाइल के ब्रैकेट में सिर्फ कंडीशन लिखी जाती है और अपडेशन वाइल के अंदर होता है। तो यहाँ पर इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और अपडेशन को बिखेर दिया जाता है अलग-अलग प्लेसेस पर। फॉर में ये एक ही लाइन में पूरा कवर कर लेता है, अलग-अलग नहीं लिखना पड़ता। चलिए हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि कैसे हमारा वाइल लूप काम करता है। तो जैसे कि हमें आपसे बोलते हैं कि आपको फाइव टाइम हेलो प्रिंट करना है, तो आपको लूप फाइव टाइम चलाना पड़ेगा और उसके बाद आप हेलो को प्रिंट करोगे। तो हम लोग क्या करेंगे, लूप को फाइव टाइम चलाने के लिए हम एक वेरिएबल लेंगे जैसे कि i is equal to one, इसकी स्टार्टिंग इनिशियल, इनिशियल पॉइंट वन होगा। जैसे कि हमने सिंटैक्स में लिखा है इनिशियलाइजेशन, तो यहाँ पे लिख दिया I equal one, ये हमारा इनिशियलाइजेशन हो गया। उसके बाद सिंटैक्स के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे वाई लिखना पड़ेगा और उसके ब्रैकेट में हमें एक कंडीशन डालनी पड़ेगी। तो हम लूप को चलाना चाहते हैं, हमारा एंडिंग पॉइंट फाइव है क्योंकि हमें सिर्फ फाइव टाइम हेलो चाहिए। तो हम यहाँ पे कंडीशन बनाएंगे कि आई की वैल्यू जब तक लेस और इक्वल होती है फाइव के, तब तक ये लूप चलता रहे।
तो अगर हम देखें ये कंडीशन कब तक ट्रू रहेगी, तो आई की वैल्यू जब तक छोटी या बराबर है पाँच के तब तक ये लूप चलता रहेगा। तो I less equal five condition true रहेगी। जब आई की वैल्यू फाइव से सिक्स हो जाएगी तब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और हमारा लूप रुक जाएगा। अब ये फाइव से सिक्स होगी कैसे, one two three four five six कैसे होगा, उसके लिए हमें इस लूप में अपडेशन देना पड़ेगा। तो अपडेशन देने के लिए हम आई को अपडेट करेंगे तो लिखेंगे i is equal to I plus one. ऐसा करने से I one by one increase करेगा और अपनी वैल्यू को बढ़ाएगा। अब हम प्रिंट कराना चाहते हैं फाइव टाइम हेलो, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों के बीच में यहाँ पर वो स्टेटमेंट लिखेंगे जो हमें लूप के चलते प्रिंट करवाने हैं या फिर एग्जीक्यूट करवाने हैं। तो हम यहाँ पर प्रिंट में डबल कोट्स के अंदर हेलो लिखेंगे, कुछ इस तरीके से। तो अब हम देखें तो हमारे ये लूप एक से लेके पाँच तक यानी कि फाइव टाइम चलने के लिए बिल्कुल तैयार है और ये फाइव टाइम चल के इस स्टेटमेंट को रिपीटेशन देगा और हेलो को फाइव टाइम प्रिंट कराएगा। तो हम लोग एक बार इसका आउटपुट देखेंगे, फिर इसकी वर्किंग को थोड़ा सा समझेंगे। तो अभी हम इसे कमेंट लाइन में डाल देते हैं, ये जो हमारा सिंटैक्स है उसके बाद हम इसको रन कराते हैं। आपको पता होगा Python में दो तरीके से कमेंट चलता है। एक तो ये सिंगल लाइन कमेंट होता है, अगर आप एक लाइन को कमेंट करना चाहते हो तो आप उसके आगे हैशटैग लगाओगे जिससे वो कमेंट बन जाएगा और हमें हमारा ये जो लाइन है वो कंप्यूटर जो प्रोग्राम है उसमें शामिल नहीं किया जाएगा। ऐसे ही अगर आपको मोर देन वन लाइन्स को एक बार में ही कमेंट लाइन बनाना हो तो आप ट्रिपल कोट्स का यूज़ कर सकते हो, जिससे ये डॉक स्ट्रिंग बन जाती है और ये कमेंट लाइन को शो करती है। तो इस तरीके से ट्रिपल कोट्स यहाँ पे लगाए और यहाँ पे लगाए तो ये स्टार्टिंग टू एंड पूरा इग्नोर करेगा। तो हमारा अभी मेन प्रोग्राम सिर्फ इतना है जो कि एग्जीक्यूट किया जाएगा। तो इसको अभी हम रन कराएंगे। तो हम रन कराने के लिए एफ फाइव की प्रेस करेंगे, यहाँ पर ओके करेंगे तो ये हमसे फाइल को सेव करने के लिए बोलेगा। तो हम यहाँ पर नाम दे देते हैं अभी वाइल और हमने इसको सेव कर दिया। तो हमने देखा कि हमारा Python सेल में एक आउटपुट आया जिसमें फाइव टाइम हेलो प्रिंट हुआ है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारा लूप फाइव टाइम चल रहा है, क्योंकि हमने वन से लेके फाइव तक चलाया था, जिसकी वजह से यहाँ पर हेलो फाइव टाइम प्रिंट हो गया। हम समझते हैं थोड़ी सी इसकी वर्किंग को, ये कैसे इसने फाइव टाइम हेलो प्रिंट किया होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है I equal to one, ये इनिशियलाइजेशन है। उसके बाद ये वाइल में की ब्रैकेट में कंडीशन चेक करने गया तो आई की वैल्यू अभी करंट में वन है, तो ये कंडीशन ट्रू हो गई। कंडीशन ट्रू होने की वजह से ये लूप के अंदर आ गया। अंदर आया तो उसे प्रिंट मिला और उसने पहली बार स्क्रीन पर हेलो प्रिंट किया। उसके बाद वो नीचे गया, I is equal to I plus one, यहाँ पर आई की वैल्यू में वन का इंक्रीमेंट होगा। कैसे, अगर हम थोड़ा ध्यान दें आई की करंट वैल्यू वन है और यहाँ पर भी वन लिखा हुआ है, तो वन और वन ऐड होकर टू बनेगा जो वापस आई में जाएगा, तो आई की वैल्यू अभी करंट टाइम पे टू हो जाएगी और यहाँ पर आई अपडेट हो गया। फिर ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पर कंडीशन चेक करेगा टू लेस इक्वल फाइव, तो अब की बार अभी भी कंडीशन ट्रू है तो अंदर आ जाएगा। अंदर आके ये प्रिंट हेलो करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, हेलो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद फिर ये नीचे आएगा, दूसरी बार हेलो प्रिंट हो चुका है, नीचे आके I equal I plus one से अब आई की जगह पे टू बैठेगा और उसमें प्लस वन होके वो थ्री हो जाएगा और वो वापस आई में जाएगा, तो आई की वैल्यू हमेशा के लिए थ्री हो जाएगी। फिर ये ऊपर जाएगा, three less equal five condition true है, फिर से अंदर आ जाएगा और तीसरी बार हेलो प्रिंट करेगा, फिर यहाँ पर आई का अपडेशन होगा और आई फोर हो जाएगा, फिर ऊपर जाएगा four less equal five, condition true अभी भी है, चौथी बार अंदर आएगा और हेलो को चौथी बार प्रिंट कराएगा। उसके बाद I equal I plus one से आई की वैल्यू फाइव हो जाएगी क्योंकि वन का इंक्रीमेंट हो रहा है बार बार। तो ऊपर जाके five less equal five condition true और पाँचवीं बार अंदर आके हेलो प्रिंट कराएगा। फिर यहाँ पर I equal I plus one से आई की वैल्यू फाइव से सिक्स हो जाएगी। फिर ये यहाँ पर आएगा सिक्स लेस इक्वल फाइव, अब की बार हमारी कंडीशन फॉल्स है, तो कंडीशन फॉल्स होने की वजह से अब ये लूप रुक जाएगा और ये वाइल से बाहर आ जाएगा। इसके बाद हमने प्रोग्राम में कुछ करा नहीं था, इसलिए हमारा प्रोग्राम में सिर्फ फाइव टाइम हेलो प्रिंट हुआ। अगर हम यहाँ पे फिफ्टीन कर दें तो हमारा लूप वन से लेके फिफ्टीन तक चलेगा और ये फिफ्टीन टाइम हेलो प्रिंट करेगा। तो हम लोग एक बार इसको देखते हैं। ये देखिए हमारा यहाँ पे फिफ्टीन टाइम हेलो आ गया क्योंकि हमने कंडीशन में चेंजेस किए थे और यहाँ पर आई लेस इक्वल फिफ्टीन लिख दिया था। तो कुछ इस तरीके से वाइल लूप प्रोसेस करता है और आउटपुट देता है। तो अगर आपसे ये बोला जाता है कि आपको एक से लेकर फिफ्टीन तक की काउंटिंग प्रिंट करानी है तो यहाँ पर हमें एक वेरिएबल का यूज़ करना पड़ेगा। ये मैंने फॉर लूप वाले वीडियो में बताया था कि जो वैल्यू आएगी वो यहाँ पर आई से आएगी। उसका रीज़न ये है कि वेरिएबल कांस्टेंट नहीं होते हैं, वो अपनी वैल्यू को चेंज करते रहते हैं और इस प्रोग्राम के चलते हमारे पास एक वेरिएबल है जो हमें पहले वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर बना के दे सकता है, क्योंकि आई अपडेट होता जा रहा है और आई की वैल्यू इंक्रीज़ होती जा रही है। तो हम यहाँ पर अगर काउंटिंग प्रिंट करना चाहते हैं तो हम वन टू थ्री फोर की जो वैल्यू है वो आई से ला सकते हैं, क्योंकि आई की वैल्यू आप देख रहे होगे कंटिन्यूसली अपडेट हो रही है और आई की वैल्यू हर बार one two three four five six इस तरीके से चल रही है। तो हमने यहाँ पर आई को यूज़ कर लिया। ऐसा करने से क्या होगा, अभी ये प्रोग्राम वन से लेके फाइव तक के फिफ्टीन तक के नंबर्स को डिस्प्ले करेगा कुछ इस तरीके से। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि वाइल लूप की वर्किंग क्या है। अभी हमने देखा कि हमारा जो आउटपुट है वो अलग-अलग लाइन में वैल्यू को प्रिंट कर रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी सारी वैल्यूज़ एक ही लाइन में आए, जैसे कि वन, उसके बगल में टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, तो अगर आप एक सिंगल लाइन में लाना चाहते हो तो हमें कुछ एक्स्ट्रा इसमें थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा। ये जो प्रिंट फंक्शन है ये बाय डिफ़ॉल्ट लाइन चेंज कर देता है, जिसकी वजह से सारी value one two three four five next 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 line में आ रही हैं। पर अगर आप चाहते हो कि ये लाइन चेंज ना करे, एक ही लाइन में सारी वैल्यू को प्रिंट करे, तो हमें प्रिंट में थोड़ा सा एडिटिंग करना पड़ेगा और यहाँ पर लिखना पड़ेगा कॉमा एंड इक्वल। उसके बाद हम यहाँ पर डबल कोट्स ओपन करेंगे, क्लोज करेंगे। अगर आप दो नंबर्स के बीच में स्पेस या कॉमा देना चाहते हो तो आप यहाँ पे डबल कोट्स के बीच में स्पेस दोगे तो ये स्पेस वैल्यूएबल है और वहाँ पर ये प्रिंट करेगा। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे स्पेस दे दिया। अब इसको हम भी रन करेंगे, एफ फाइव प्रेस करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा जो आंसर है वो अभी सेम लाइन में आ रहा है। तो इस तरीके से हम अपने प्रिंट को लाइन चेंज करने से रोक पाते हैं। तो अभी आपको ये समझ में आ रहा होगा कि वाइल लूप कैसे काम करता है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि वाइल लूप कैसे काम करता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।